तो हवा जब इनमें से क्रॉस होकर के महाराजा साहब तक पहुंचती थी तो बिल्कुल चिल्ड हवा राजा साहब ले आया करते थे। गुड मॉर्निंग, तैयार हैं और आज हमारा आखिरी दिन है भरतपुर में। आज हम लोग यहाँ से निकल करके और दिल्ली की तरफ बढ़ेंगे आगे, बट अभी समय हो रहा है पहले ब्रेकफास्ट करने का। तो चलते हैं और चल के कुछ पेट पूजा करते हैं पहले, और फिर हम लोग यहाँ से निकलेंगे। तो आज कल जैसा माहौल नहीं है, कल बहुत ही घना कोहरा था, आज कोहरा काफ़ी हल्का है पर ठंड हो रही है। ठंड तो है मज़े की। ये है यहाँ पर इनका स्विमिंग पूल, जिसकी अभी साफ़ सफाई हो रही है। अभी कोरोना प्रोटोकॉल की वजह से बहुत जगहों पर स्विमिंग पूल फंक्शनिंग नहीं थे, चालू स्थिति में नहीं थे, तो काफ़ी गंदा हो रखा है। और ये है इनका डाइनिंग एरिया, तो काफ़ी बड़ा सा एरिया है। आदू ऑर्डर कर दिया? क्या ऑर्डर किया बेटा? वो देखो डियर कितना अच्छा बनाया, देखा देखा?
मैं तभी तो इससे फाइटिंग कर रहा था पहले जब तुम नहीं आए थे।
अच्छा, इससे फाइटिंग कर रहे थे।
हाँ, ऐसे।
तो ख़त्म कर लिया हम लोगों ने अपना ब्रेकफास्ट। काफ़ी कुछ था, भूख बहुत लगी हुई थी तो फटाफट खा लिया। पोहा थे, पराठे थे, अभी पोहा चाय पीते हैं, पोहा ठंडा हो गया और फिर निकलते हैं। सारा सामान आ गया गाड़ी में। तो हो गया चेकआउट। कितने का बिल आया हम लोग का?
दो हज़ार छः सौ अठहत्तर
दो हज़ार छः सौ अठहत्तर for the meals.
for meals only,
तो खाना हमारा इंक्लूडेड था, ब्रेकफास्ट हमारा इंक्लूडेड था।
जो हम भूल गए थे ऑलमोस्ट।
हमने
यस यस,
तो हमने लंच और डिनर जो यहाँ पे किया उसका दो हज़ार दिया, और दो डिनर और एक लंच उसका आया लग कुछ दो हज़ार।
दो डिनर एक लंच किया हमने।
लेकिन हम लोगों ने पानी बहुत पिया, पाँच
पानी पी लिया।
हाँ, बहुत पानी पिया।
कितना आठ आठ दस बोतल तो पानी था।
पानी लिया ना तुमने? हाँ।
तो खैर अब निकलते हम लोग यहाँ से डीग की तरफ, डीग जल पैलेस की तरफ। जल पैलेस डीग जो कि है डीग में, जो कि भरतपुर से अड़तीस किलोमीटर लगभग गोवर्धन की तरफ जब हम आते हैं तब आता है। ये आता राजस्थान में है और इसके जस्ट बगल में ही यूपी का बॉर्डर क्रॉस करके हम गोवर्धन होते हुए उधर पहुंच जाएंगे यूपी के अंदर। तो पहुंच आए हम लोग जल पैलेस डीग, और ये है मेरे पीछे एंट्रेंस इसका।
तो महाराज के टाइम पे ये समर पैलेस है। महाराज यहाँ गर्मियों की टाइम आती थी, बाकी टाइम भरतपुर निवास करती थी। इसकी ये खासियत है, इसके अंदर दो हज़ार फाउंटेन्स हैं जो बिना इलेक्ट्रिक के माध्यम से चलाए जाते हैं। पूरे वर्ल्ड में नहीं है ऐसा सिस्टम।
अभी भी चलती है वो बिना इलेक्ट्रिक के माध्यम से।
हाँ, पे चलाए जाते हैं बिना इलेक्ट्रिक माध्यम से।
ये सारे फाउंटेन्स हैं यहाँ पे।
यस, अंदर भवनों में भी फाउंटेन्स हैं सर।
और ये फाउंटेन्स, अच्छा अंदर भवनों में भी फाउंटेन्स हैं।
यस।
देखा तो इतने सारे फाउंटेन्स हैं यहाँ पे। ये जब सारे फाउंटेन्स चलते थे ना तो बिल्कुल रेनबो जैसा लगता था यहाँ पे।
वो भी एक दूर वो
यस, वो भी दूर एक फाउंटेन है। तो इस वक्त है हम लोग नंद भवन के अंदर, नंद महल के अंदर। ये मेरे पीछे जो ये देख रहे हैं ये अखाड़ा है। राजा साहब सामने बैठते थे और अखाड़ा देखते थे यहाँ पे बैठ के, और यही इसके पीछे यहाँ पर रानी साहिबा बैठती थी और वो इस अखाड़े का, इस कुश्ती का आनंद लेती थी। यहाँ पर वाटर बॉडीज़ हैं, इसके नीचे भी बनी हुई हैं, और सेम इसी तरीके की वाटर बॉडी उधर जहाँ पर राजा जी बैठते थे उसके नीचे था। ये जो छत हम लोग देख रहे हैं ये छत डबल डोम है, इसके ऊपर एक डोम है और उसके बाद में गैप है, उसके बाद ये सीलिंग है, जिसकी वजह से ये पूरा हॉल जो है वो काफ़ी ठंडा रहा करता था। जो लाइट्स हम देख रहे हैं ये मैसूर के राजा ने भरतपुर के राजा को गिफ्ट दिया था उनकी शादी में। तो जब मशालें जला करती थीं तो उन मशालों का जो रिफ्लेक्शन है वो इन लाइट्स पे पड़ता था और ये लाइट्स चमका करती थी। बहुत बढ़िया। तो नंद भवन से निकल करके कुश्ती जब हो जाया करती थी तो राजा के जो पहलवान थे वो इस पूल में, इस कुंड में नहाया करते थे और फिर यहाँ से निकल करके वो अपने बाकी के काम करते थे। तो ये है हमारा दूसरा महल जिसको बोलते हैं केशव महल या केशव भवन। तो इस केशव भवन की खासियत ये थी कि इसमें तीन सौ फव्वारे बने हुए हैं, तीन सौ फाउंटेन्स हैं। तो ये जो छोटे छोटे फाउंटेन्स आप देख रहे हैं ये ये भी फाउंटेन्स हैं। इसी प्रकार इधर की भी दीवार में पूरा एक फाउंटेन्स हैं और ये बड़े वाले फाउंटेन्स। जब से सारे फाउंटेन्स चलते थे तो ये पूरा पर्दा सा बन जाता था और ये राजा साहब का एक एसी चैम्बर तैयार हो जाता था। अगर हम यहाँ पे देखें तो ये है रूपकुंड, और वो जो हम महल देख रहे हैं वहाँ पे बीच में बना हुआ ये था फॉरेनर्स के लिए, जो महाराजा साहब के अंग्रेज़ दोस्त या कोई अंग्रेज पार्टियाँ आती थीं तो वो उस महल में रुका करती थी, जिसको शीश महल भी कहा जाता है। इसी के ही अपोजिट में ये फोर्ट है, क्योंकि महाराज भरतपुर से आते थे तो उनकी जो सेना थी वो इस किले के अंदर रुकती थी। इस किले में कुछ तोपें रखी हुई हैं ऊपर ऊपर, तो चार तोपें हैं जो कि चार दिशाओं में अलग अलग जगह पे रखी हुई हैं। उसी को देखने के लिए लोग इस किले के अंदर जाते हैं। तो ये जो पूरा जल महल है, ये जल महल के दोनों तरफ, एक इस तरफ और दूसरा हमारे पीछे जो कि दूसरे एंड पर उस तरफ एक दूसरा सरोवर है। तो दो सरोवर हैं, ये रूप सरोवर और वो है गोपाल सरोवर उस तरफ। तो ये दोनों सरोवर एक दूसरे को बैलेंस करते हैं। जब गोपाल सरोवर में पानी डाला जाता है, ओवरफ्लो करता है जब वहाँ से पानी, तो अंदर ही अंदर चैनल्स हैं, वाटर चैनल्स, जो कि रूप सरोवर तक पानी को पहुँचा देते हैं। तो दोनों तरफ जो पानी का लेवल है वो बराबर बना रहता है। तो अभी आ गए हम लोग, ये है दीवाने खास। दीवाने खास अंदर है और दीवाने आम ये बाहर हुआ करता था। जो ये तख्त बना हुआ है पत्थरों का, इस पत्थर पे राजा जी बैठ जाया करते थे, इस तख्त पे बैठ जाया करते थे और ज़मीन पर सारी कॉमन पब्लिक बैठती थी और वो सबकी बातों को सुनते थे। जो बड़ी पॉलिसीज़ हैं, जो कि सीरियस मैटर्स हुआ करते थे, वो सब दीवाने खास जो कि अंदर है उसमें सॉल्व होते थे। और दीवाने आम में ही ये एक कुआं बना हुआ है। अगर कोई भी जो दीवाने आम में लोग आए हुए हैं उनको अगर पानी पीना होता था तो उनके पानी की आपूर्ति इस कुएं से करी जाती थी। उस कुएं से नीचे से पानी लाते थे और फिर हाँ और फिर यहाँ पे बैठे हुए लोगों को पानी पिलाया जाता था।
कितना सारा पानी है।
तो ये जो हम देख रहे हैं, ये जो बड़ी सी दीवार है, इसके ऊपर ही वाटर टैंक है। बीस हज़ार गैलन का वाटर टैंक है इस पर, जो कि इस पूरे जल महल के फाउंटेन्स के लिए पानी स्टोर करता है। और जब ऊपर से ही पानी छोड़ा जाता है तो सारे फाउंटेन्स में पहुंचता है। इस जगह की एक ख़ास बात यह भी है कि यहाँ के जितने भी महल हैं, जैसे ये जो है ख़ास महल, ये ख़ास महल इसका नाम है वैसे किशन भवन। वो जो हम लोगों ने वहाँ पर देखा था जिसमें फाउंटेन की चादर बन जाती है, वो उसको कहते हैं केशव महल। और जो हम लोगों ने सामने देखा था जहाँ पर कुश्ती हो रही थी, उसको बोलते हैं नंद महल। ये है उनका मेन महल जहाँ वो रुकते थे, उनका बेडरूम है, उनका ड्राइंग रूम है, ये सारी चीज़ें उनकी यहाँ पर हैं। वो चल के अभी हम लोग देखते हैं। बहुत ही खूबसूरत गार्डन बने हुए हैं। तो अगर आप भरतपुर या vrindavan के आसपास आते हैं तो इसको ज़रूर विज़िट कर सकते हैं। ये है लायंस केज, शेर का पिंजरा। तो इसमें राजा साहब अपना खुद का शेर लाते थे, वो रखते थे यहाँ पे, जो पकड़ के लाते थे।
नहीं, जैसे कोई पालते थे तो
अच्छा, उन्होंने कोई पाला अगर तो यहाँ पे रखा हुआ है।
पीढ़ी बाई पीढ़ी।
हाँ, पीढ़ी दर पीढ़ी वो एक फैशन था। तो अभी जो हम लोगों ने पिंजरा देखा था बाहर से शेर का, उस शेर का पिंजरा हम बाहर देख रहे थे, पर उसके लिए जो महल बना हुआ है ये इतना बड़ा महल यहाँ से शुरू होकर के और ये यहाँ तक, और इसी के ही वहाँ कॉर्नर में पिंजरा लगा हुआ था। वाह भैया, राजा साहब का शेर केज में थोड़ी रहता है, वो तो महल में रहता है।
ये जो पूरा पैलेस है, इस पैलेस को महाराजा सूरजमल जो कि भरतपुर के राजा थे, उन्होंने आगरा से एज it is सारे मार्बल्स निकाल करके और भरतपुर ले आए और इसको यहाँ पर लाके सेम उसी तरीके से इंटरलॉक किया और इस पूरे महल को इंटैक्ट कर दिया। वाकई में इस पूरे एरिया का सबसे अच्छा महल है ये, जो ये आगरा से उठा करके ले आए थे, सेम एज it is. तो ये था वो वाला महल जिसके अंदर थे अभी हम लोग, तो बहुत ही खूबसूरत। और ये जो दूसरी तरफ हम बात कर रहे थे ये है वो दूसरा सरोवर, गोपाल सरोवर, जहाँ से पानी यहाँ से निकल करके और रूप सरोवर जो कि दूसरे एंड में है वहाँ तक जाता है। तो ये आखिरी महल और जो सबसे इम्पोर्टेंट महल है वो भी देख लिया हम लोगों ने। तो इसको बोलते हैं गोपाल भवन। तो गोपाल भवन के बाद हम जितना भी देख रहे हैं यहाँ पे, जितने भी भवन हैं वो सारे कृष्ण भगवान के अलग अलग नामों से ही इन सारे महलों का, इन सारे भवनों का नाम हुआ है। तो काफ़ी अच्छी जगह थी, बहुत बढ़िया। इस महल के अंदर जो है राजा जी के जितने भी उनके बेडरूम है, उनका जो डाइनिंग एरिया है, और इसमें जो सबसे अच्छी चीज़ दिखाई दी वो थी इंडियन डाइनिंग जो सिस्टम था। एक बड़ा सा चबूतरा सा बनाया गया है और ज़मीन पर बैठ करके आप गद्दे डाल करके या दरी डाल करके उस पर बैठते होंगे राजा जी, तो वो काफ़ी अच्छा है। और साथ ही साथ यूरोपियन डाइनिंग टेबल जो है वो भी आपको साथ में दिखाई देती है, जो कि उनके अंग्रेज़ जो गेस्ट थे उनके लिए यूज़ होता था।
बहुत अच्छी जगह थी, बहुत मेंटेन है। नॉर्मली हम लोग रेड फोर्ट, ओल्ड फोर्ट सब देखते हैं, तो ये उस हिसाब से बहुत मेंटेन है। मतलब पहले जैसी बहुत सारी चीज़ें हैं, अच्छे से बना रखा है, साफ़ सुथरा है, बहुत सुंदर है। जो भी दीवार पे पेंटिंग या सब करा जाता था वो अभी तक है। It's a very beautiful place and मतलब दिल्ली से बहुत ही पास है, तो it's a nice weekend destination.
तो बहुत बढ़िया। अब हम लोग वापस, हमारा जो साइट सीइंग था, हमारा जो टूर था वो लगभग ख़त्म हो चुका है। तो अब यहाँ से हम लोग निकलेंगे वापस की तरफ। तो अगर आप डीग आते हैं तो डीग से आप गोवर्धन और गोवर्धन से फिर आप यमुना एक्सप्रेसवे पकड़ करके और दिल्ली की तरफ बढ़ सकते हैं। रास्ते में रुकते हैं, कहीं कुछ खाते पीते हैं और फिर आगे की तरफ बढ़ते रहते हैं। तो हम लोग डीग से निकल करके गोवर्धन क्रॉस हो गया, अभी रास्ते में रुके हैं और थोड़ा सा खाना खा लिया जाए, क्योंकि हम लोग गोवर्धन के अंदर नहीं गए, शहर के अंदर, तो हम बाहर बाहर से ही निकल आए। तो अभी यहाँ पे खाना खाते हैं, भूख लग रही है, तीन बज गया है, खाना खाते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। आइए सर जी। चलिए चलिए। मिक्स वेज एंड दाल रोटी,
कंप्लीट रूरल एक्सपीरियंस के साथ खेत के सामने एकदम ढाबा।
बढ़िया। ऐसा एक्सपीरियंस हमें मिलना चाहिए। अच्छे रेस्टोरेंट तो में तो हमेशा खाते हैं,
हाँ, देसी,
बिल्कुल देसी।
इंडियन देसी।
तो पहुंच आए हम लोग गाजियाबाद और घर बहुत ही नज़दीक है। तो आ गए हम लोग फाइनली घर, होम स्वीट होम। छः बज के बारह मिनट हो रहे हैं, सही समय पर आ गए हम लोग घर पर। तो आ चुके हम लोग घर और काफ़ी थकान हो चुकी है। तो लेडीज़, कैसा रहा आप लोगों का ट्रिप? बढ़िया।
It was a good trip, unexpected था, इतना एक्सपेक्ट नहीं किया था, उस हिसाब से मॉन्यूमेंट्स वगैरह बहुत अच्छे थे।
हाँ, and Deeg was a good find.
It was a good time.
Deeg अच्छी जगह थी, दीग छोटी जगह थी।
बस एक चीज ध्यान रखनी कि वहाँ खाने पीने की कोई फैसिलिटी नहीं है, तो खाना लेके जाए, नहीं तो पहले ही सोच लें कि कहाँ खाना है, क्योंकि दो चार घंटे घूमने के बाद।
हाँ।
तो ये है क्योंकि दीग एक छोटी सी जगह है तो वहाँ पर इतना कुछ है नहीं। और जो जल पैलेस दीग का जो था वो भी कोई बहुत फेमस नहीं था। हम लोगों ने काफ़ी गूगल किया, देखा, रिसर्च किया, तब हम लोग वहाँ गए। तो अगर आप भी जाते हैं तो खाने का व्यवस्था अगर आप चाहते हैं तो भरतपुर में करके जाएं, या फिर आप गोवर्धन या vrindavan की तरफ निकलें और वहाँ पर कुछ खाएं। तो आज का वीडियो बस यहीं तक। साल का आखिरी ट्रिप कंप्लीट हो चुका है फिलहाल, पर नेक्स्ट ईयर हम ज़रूर एक
नशा कर पाएंगे।
और बाकी तो आप देख ही लेंगे एक तारीख को जब हमारा नया साल शुरू होगा, या दो तारीख को। तो मिलते हैं फिर हम लोग कल एक नई कहानी के साथ, एक नए वीडियो के साथ। तब तक good night, bye bye and take care.